Goal, nation's leading institute.
Hello students, this is Chandan Kumar, physics faculty, Goal Institute. आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं AITS MINOR TEST 01 को। क्वेश्चन नंबर 1 से स्टार्ट करेंगे, फिजिक्स सेक्शन का डिस्कशन है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या था देखिए, measure of two quantities along with the precision of respective measuring instrument is A दे रखा है, ए का मेजरमेंट दे रखा है, है ना, और साथ में बी दे रखा है। The value of A B will be, तो सबसे पहले तो हमें ए बी निकालना है, तो y equal to A into B लिखेंगे, तो ए कितना है, ए है 4.5 और बी, और बी क्या है बच्चे, बी है 0.4, तो 4.5 इंटू 0.4 करेंगे तो ये आ जाएगा 1.8 मीटर। क्या आ जाएगा, 1.8 मीटर। साथ में हमें क्या निकालना पड़ेगा, हमें बाई के अंदर एरर निकालना पड़ेगा, डेट इज डेल्टा बाई लिखना पड़ेगा। तो डेल्टा बाई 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 क्या हो जाएगा, मल्टीप्लीकेशन में है तो delta y upon y relative error क्या हो जाता है, ए का जो रिलेटिव एरर है और प्लस बी का जो रिलेटिव एरर है क्या हो जाएगा, उसके सम के बराबर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं डेल्टा बाई जो है वो हो जाएगा delta A upon A plus delta B upon B और into y, y into y, ये वाला इस तरफ जाकर मल्टीप्लाई होगा, बाई किसके बराबर है, ए बी के, तो ए इंटू बी। ठीक है, यहाँ से आप डेल्टा बाई लिख सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं डेल्टा बाई, बाई के लिए, तो नीचे एलसीएम आ जाएगा ए इंटू बी, ऊपर हो जाएगा B into delta A plus A into delta B और इंटू ए बी, इधर एलसीएम लिया ए बी, ठीक है, कट जाएगा। बी का वैल्यू कितना है, बी का वैल्यू है 0.4, डेल्टा ए कितना है 0.6 प्लस, आ, ए का वैल्यू कितना है 4.5 इंटू 0.03। इसको सॉल्व कर लीजिए आप लोग, इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा, आ जाएगा 0.38। क्या आ जाएगा 0.38। क्लियर है, इसका वैल्यू आ जाएगा 0.38, ऑप्शन हो जाएगा 4 नंबर, तो फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे। अगला सवाल देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 2। तो चलिए आप, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अ, क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। अ, what is the reading of, sorry, What is the reading of micrometer screw gauge shown in the following figure? Circular scale has division 100. तो यहाँ पे आप देखेंगे तो गिवन है number of circular scale division, number of CSD कितना है 100 है ना, और पिच दे रखा है, और पिच है बच्चे कितना 1 मिलीमीटर, और इसको 1 मेन स्केल डिवीजन भी आप बोल सकते हैं, कितना है 1 मिलीमीटर। हमसे क्या पूछ रहा है, रीडिंग, रीडिंग पूछ रहा है। तो रीडिंग अगर लिखेंगे, रीडिंग क्या हो जाता है, रीडिंग हो जाता है main scale reading plus circular coincide into least count. अब यहाँ तो सबसे पहले लीस्ट काउंट पता करना पड़ेगा, तो लीस्ट काउंट लिखेंगे तो लीस्ट काउंट क्या हो जाएगा, pitch upon number of CSD. तो पिच हो गया 1 एम एम और 1 अपॉन हंड्रेड ये हो जाएगा 0.01 मिलीमीटर लीस्ट काउंट। तो अब मेन स्केल रीडिंग लिख लेते हैं। तो मेन स्केल रीडिंग है 2 प्लस सर्कुलर कोइंसाइड है, देख लीजिए थर्टी सिक्स है, 35 से ऊपर है, तो 36 और इंटू लीस्ट काउंट हो जाएगा 0.01, तो ये आ जाएगा 2.36 मिलीमीटर। सही ऑप्शन हो जाएगा बच्चे फर्स्ट। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड का सही ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। क्लियर है? अगला सवाल देखते हैं, question number three. Question number three, इसके अंदर क्या बोला जा रहा है कि वेक्टर ए जो है, देखिए ध्यान से, वेक्टर ए बोला जा रहा है क्या है, two I plus four J plus three K, और बी बोला जा रहा है सेवन के, और बोला जा रहा है कि ए और बी जो है वो किसी ट्रायंगल का दो साइड है। तो बताइए कि इसका तीसरा जो साइड है वो क्या होगा, उसका मैग्नीट्यूड क्या होगा। ठीक है, तो दो साइड दे रखा है, तो चलिए इसको बना के समझते हैं थोड़ा। तो मान लीजिए वेक्टर ए है बच्चे और वेक्टर बी है, ठीक है, दो साइड है। अब इसको ट्रायंगल कंप्लीट करना है, तो ऐसा करता हूं मैं इसको एक पैरेललोग्राम बनाता हूं। तो अगर ए है तो सामने में ए आ जाएगा और बी के सामने में बी हो जाएगा, है ना। और अगर इसको ज्वाइन कर दूं तो आपको पता होना चाहिए ए हो जाता है ए प्लस बी। और अगर, अगर, अगर इसको ज्वाइन कर दूं, है ना, तो ये हो जाता है ए माइनस B. तो आपको समझना पड़ेगा, देखिए एक साइड ए है, एक साइड बी है और एक साइड ए माइनस बी है, है ना। एक और पॉसिबिलिटी बन रहा है, ए है, बी है, ए प्लस बी है, मतलब कि जो ट्रायंगल बन रहा है उसका तीसरा साइड ए प्लस बी भी हो सकता है और ए माइनस बी भी हो सकता है। तो यहाँ पे मैं तीसरा साइड सी लिख लेता हूँ और वो क्या हो जाएगा, ए माइनस बी। आपको कैसे पता सर? आपको दोनों निकालना पड़ेगा, है ना। आपको ए भी निकालना पड़ेगा, ए प्लस बी भी निकालना पड़ेगा, ए माइनस बी भी निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पे ए माइनस बी से ही आंसर आ रहा है, इसलिए मैं ए माइनस बी निकाल रहा हूँ। आपको दोनों चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए ये हो जाएगा two I plus four J plus three K और माइनस ऑफ सेवन के हो जाएगा। तो ये हो जाएगा two I plus four J minus four K और अगर इसका मैग्नीट्यूड लिखेंगे तो आ जाएगा सिक्स। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का करेक्ट ऑप्शन है सिक्स। क्लियर है? करेक्ट ऑप्शन क्या बन रहा है? ऑप्शन नंबर फोर सिक्स। चलिए अगला सवाल देखेंगे, question number four. Question number four क्या हो जाएगा? The displacement of a particle moving along x axis depends on the time as दे रखा है डिस्प्लेसमेंट का function root x, root x equal to क्या दे रखा है, टू टी प्लस फाइव। अब यहां से आप लिख सकते हैं x इक्वल टू तो क्या हो जाएगा टू टी प्लस फाइव और d x upon d t लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, आ, एक्स स्क्वायर हो जाएगा, माफ करना, d x upon d t differentiate कर दीजिए, हो जाएगा two into two t plus five that is four t plus five, ठीक, ठीक है, और इंटू टू और इंटू टू are आता एट टी प्लस टेन हो जाएगा, ठीक है। तो यहां से आप देखेंगे तो जो x है, x क्या है, x है एट टी प्लस टेन और सॉरी v, v माफ करना, d x upon d t velocity है eight t plus ten, acceleration लिखेंगे हो जाएगा d v upon d t और d v upon d t लिखेंगे तो क्या आ जाएगा एट, है ना, एक्सेलरेशन पॉजिटिव है, ठीक है, मतलब वेलोसिटी क्या है इंक्रीजिंग विद द टाइम, तो सही ऑप्शन हो जाएगा पहला option increasing with the time. Clear है? अगला सवाल देख लेते हैं, चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव, इसके अंदर क्या बोला जा रहा है, projectile is thrown with an initial velocity x i plus y j metre per second if the range of projectile is triple the maximum height reached by it. देखिए क्या बोला जा रहा है, बोला जा रहा है कि एक प्रोजेक्टाइल है जिसको थ्रो किया गया है, वेलोसिटी कितना है उसका, उसका वेलोसिटी है x i cap plus y j cap, ठीक है, इस तरीके से। और इसका जो मैक्सिमम हाइट है और जो हॉरिजॉन्टल रेंज है उसका रिलेशन बोला है कि आर जो है थ्री एच के बराबर है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख लीजिए x में जो वेलोसिटी है you x वो x है और y में जो वेलोसिटी है यहाँ पे वो y है। तो आपको पता होना चाहिए कि r जो होता है उसका फॉर्मूला होता है two u x u y upon g और थ्री एच का होता है formula u y square upon two g. तो यहाँ से आप कट कर सकते हैं you by और you by को, जी और जी को। तो यहाँ से आप देखेंगे तो हो जाएगा four u x equal to three u y, है ना। अब you x, x वाला वेलोसिटी कितना है एक्स और बाई वाला वेलोसिटी कितना है बाई, तो आप लिख सकते हैं four x equal to three y. Option check कर लेते हैं एक बार, तो four x equal to three y option number, uh, three है यहाँ पे, सही है, क्लियर है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव क्लियर है। आगे देखेंगे अगला सवाल क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो चलिए देखते हैं question number six. In the arrangement shown in figure acceleration of the block is, यहाँ पे एक्सेलरेशन निकालना है ब्लॉक का, ब्लॉक के ऊपर फोर्स कितना लग रहा है बच्चे, five by two M G, that is tension जो होगा, है ना। एफ इक्वल टू क्या हो जाएगा, टी हो जाएगा, मासलेस स्ट्रिंग है, किसके बराबर हो जाएगा five by two M G. अगर ब्लॉक का एफ बी डी बनाए एम का, तो एम के ऊपर लग रहा होगा टी और नीचे लग रहा होगा एम जी, और ये ऊपर जाएगा with acceleration A. Net force लिखेंगे तो हो जाएगा T minus M G equal to M A. T सवाल में ही गिवन है, कितना है five by two M G minus M G equal to M A. Solve करेंगे तो एक्सेलरेशन आ जाएगा थ्री बाई टू जी। सही ऑप्शन हो जाएगा बच्चे क्वेश्चन नंबर सिक्स का टू, क्या हो जाएगा टू। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन।
A block pressed against the vertical wall is in equilibrium, the minimum coefficient of friction is. देखिए यहाँ पे पूछ रहा है मिनिमम कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन, है ना। ब्लॉक रेस्ट में है, ब्लॉक का फ्री बॉडी बनाएंगे, नॉर्मल रिएक्शन निकालेंगे, तो नॉर्मल रिएक्शन जब आप निकालोगे तो वो आएगा एम जी के बराबर, है ना। और ब्लॉक का अगर वर्टिकल डायरेक्शन में एफ बी डी बनाओगे तो ऊपर लग रहा है फ्रिक्शन और नीचे लग रहा होगा एम जी और एक फोर्स लग रहा है ऊपर इस पे, कितना, four M G by five, और ये रेस्ट में है। तो आप फ्रिक्शन देखेंगे तो फ्रिक्शन क्या हो जाएगा, फ्रिक्शन हो जाएगा M G minus four M G by five, तो ये आ जाएगा एम जी बाई फाइव, ठीक है। अब फ्रिक्शन किसके इक्वल होना चाहिए, फ्रिक्शन इक्वल टू होना चाहिए म्यू इंटू एन और equal to M G upon five. तो म्यू एन के जगह पे लिखेंगे M G equal to M G by five, M G M G गया, म्यू इक्वल टू आएगा जीरो पॉइंट टू, क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट टू। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर थ्री। किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। चलिए अगला सवाल देखेंगे हम लोग, question number eight. The energy required to accelerate a car from 20 to 60 meter per second is n times the energy required to accelerate the same car from rest to 20 meter per second where n is. देखिए क्या बोला जा रहा है कि कार को एक्सेलरेट करवा रहा है तो काइनेटिक एनर्जी में चेंज आ रहा होगा, तो क्या लिखेंगे, हाफ एम वी स्क्वायर, 60 का स्क्वायर माइनस 20 का स्क्वायर इज इक्वल टू, है ना। ये बोल रहा है कि ये जो एनर्जी है वो एन टाइम्स है किसके, हाफ एम ट्वेंटी का स्क्वायर, जब जीरो से ट्वेंटी तक ले जाते हैं। अब हाफ एम हाफ एम गया, ये हो जाएगा छत्तीस सौ माइनस चार सौ और एन इंटू चार सौ, तो इधर आ गया बत्तीस सौ एन इंटू चार सौ एन इक्वल टू आठ। तो एन क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एट का ऑप्शन नंबर टू एट। क्लियर है, किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगला सवाल देख लेते हैं हम लोग, question number nine. Question number nine क्या है, देखिए इसमें बोला जा रहा है कि two bodies of mass 16 KG and 4 KG four K G are moving in concentric orbit of radii r and r such that their period are same, then ratio of, uh, ratio between their centripetal acceleration. Centripetal acceleration आपको पता होना चाहिए। अगर सर्कुलर ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रहा है तो सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन ए सी होता है बच्चे ओमेगा स्क्वायर आर। बोल रहा है देयर पीरियड आर सेम है ना, तो अगर टाइम कांस्टेंट है, टाइम पीरियड कांस्टेंट है तो ओमेगा भी क्या हो जाएगा कांस्टेंट, क्योंकि ओमेगा क्या होता है टू पाई बाई टी, तो एक्सेलरेशन जो है वो प्रोपोर्शनल हो जाएगा आर के, है ना। तो A one upon A two, A one upon A two क्या हो जाएगा R one upon R two, तो आर अपॉन आर हो जाएगा, है ना, आर अपॉन आर हो जाएगा और सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। क्लियर है, क्लियर है बच्चे। क्वेश्चन नंबर नाइन बहुत आसान था। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। तो ten, match the following roll column one and column two, दो कॉलम, कॉलम में उनको मैच करना है। क्या क्या है देखिए, पहला एक साइड में है rolling motion, rate of change of angular momentum. देखो तो रोलिंग मोशन का मतलब क्या हो गया, combination of translationally and rotationally motion. दूसरा ठीक है, rate of change of angular momentum torque कहलाता है। पहला hollow cylinder about geometrical axis, moment of inertia क्या हो जाएगा हॉलो सिलेंडर का M R square four. Theorem of parallel axis ये हो गया थ्री, तो two one four three, two one four three option number three. तो क्वेश्चन नंबर टेन का ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा, किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। चलिए आगे देखते हैं question number eleven. ओह, question number eleven statement based question है। क्या बोला जा रहा है, when height of tube is less than liquid rise in the capillary tube the liquid does not overflow. सही बात है, सही स्टेटमेंट है। दूसरा स्टेटमेंट देख लेते हैं, product of radius of meniscus and height of liquid in capillary tube is always remains constant. सही बात है, तो यहाँ पे दोनों स्टेटमेंट सही है, option one and two both statement are correct. आगे देखते हैं question number twelve. Question number twelve, हाँ क्या बोला जा रहा है ट्वेल्व के अंदर, A uniform cube of side A and mass M rest on a rough horizontal table. Horizontal force F is applied normal to the one of the face directly above the center of face. ठीक है, एक क्यूब है directly above the center of face at a distance height of five A by two. कितना हाइट पे, फाइव ए बाई सिक्स पे, माफ करना। कितना फोर्स से नहीं बोलता है गया है, फोर्स पूछ रहा है, तो बोल रहा है कि ये टॉपल कर गया। क्या कर गया, the minimum value of F for which the cube begins to tip about edge, rotate tip करना शुरू कर दे। तो यहाँ पे क्या लग रहा होगा, यहाँ पे एक दूसरा टॉर्क लग रहा होगा एम जी का, है ना। एम जी का टॉर्क पॉइंट ओ के अबाउट ऐसे घूमेगा बच्चे, ये ऐसे होने वाला है, मैं बना देता हूँ, टॉपल करने से पहले ऐसे होगा, तो ये पॉइंट ओ है, तो इसी के अबाउट टॉपल करने वाला है। तो अगर टॉर्क लिखेंगे, नेट टॉर्क, टॉर्क लिखेंगे तो फोर्स का torque F into five A upon six equal to M G का अपोजिट डायरेक्शन में टॉर्क है, ए वाला ऐसे घुमाना चाहता है और एम जी उसको उल्टा घुमाना चाहता है, तो इज इक्वल टू हो जाएगा M G into A by two, और यहाँ से, अ, ए और ए कट गया, एफ इक्वल टू हो गया three M G by five, F आ गया three M G by five. तो ऑप्शन चेक कर लेते हैं, ट्वेल्व का ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा three by five M G. Clear है, किसी तरह का कोई समस्या नहीं। अगला सवाल देखते हैं, question number thirteen, if a gravitational force between two masses varies F inversely proportional to R का power four, then orbital speed. Orbital speed बताना है, फोर्स दे रखा है, फोर्स कितना दे रखा है बच्चे, वन बाई आर का पावर फोर। फोर्स क्या होता है, M V square by R, तो M V square by R, uh, is equal to क्या हो गया, के बाई आर का पावर फोर, है ना। यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं वी स्क्वायर, तो वी स्क्वायर हो जाएगा के, आर से आर कट गया, आर क्यू एम, और v इक्वल टू हो जाएगा के एम अपॉन आर क्यू का पावर थ्री बाई टू, और लिख सकते हैं ऑप्शन हो जाएगा three by two, that is fourth option, to, uh, V proportional to R का पावर थ्री बाई टू, है ना, that is fourth option. Clear है, तो फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा बच्चे, कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। चलिए अगला देखते हैं, question number fourteen, one end of a horizontal thick copper wire of length 3L and radius 3R is welded to one end of another horizontal thin copper wire of length L and radius R. When the arrangement is stretched by applying a force at two end, the ratio of elongation in the thin wire. देखिए क्या बोला जा रहा है कि दो वायर है वो कनेक्टेड है ऐसे, है ना, एक का लेंथ जो है वो है थ्री एल और रेडियस है थ्री, थ्री आर, और दूसरा का लेंथ है एल एंड आर। अब दोनों पे फोर्स अप्लाई कर जा-, किया जा रहा है तो दोनों पे सेम फोर्स लगेगा, कनेक्टेड है तो, है ना। तो हमें एक चीज़ देखना चाहिए कि डेल्टा एल जो होता है वो क्या हो जाता है, डेल्टा एल हो जाता है F into L A by by, तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो डेल्टा एल है, ठीक है, डेल्टा एल जो है वो क्या है, प्रोपोर्शनल है किसके, एल अपॉन ए के, है ना। तो हम लोग लिख सकते हैं यहाँ से delta L one upon delta L two, ध्यान रखना delta L one upon delta L two, तो हो जाएगा बच्चे L one upon L two, A के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है तो उल्टा हो जाएगा A two by A one, ठीक। अब L one by L two लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, अब यहाँ पे ध्यान देना, हमें पूछ रहा है thin wire to that in thick wire, तो थिन वायर कौन सा है, दूसरा वाला, तो पहले दूसरा वाला लिखेंगे हम लोग, है ना, तो एल लिखेंगे और दूसरा क्या है, थ्री एल। अब ए टू, ए टू में पहले दूसरा लिखेंगे तो पहले दूसरा कितना हो जाएगा, थ्री एल, और सॉरी ये तो लेंथ हुआ, एरिया लिखना है, माफ करना, एरिया लिखेंगे तो एरिया लिखेंगे ए टू, दूसरा वाला, दूसरा वाला डेट इज थ्री आर, तो थ्री आर का स्क्वायर, एरिया प्रोपोर्शनल होता है आर स्क्वायर का, अपॉन लेंथ लिखेंगे तो हो जाएगा, सॉरी एरिया लिखेंगे पहले वाले का तो हो जाएगा आर स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से आप देखेंगे delta L one upon delta L two क्या आ जाएगा, थ्री, क्या आ जाएगा, थ्री। क्लियर है, तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर टू थ्री। क्लियर है, आगे देखते हैं, अगला सवाल देखेंगे, question number fifteen, a particle of mass तीन सौ ग्राम, है ना। देखिए क्या क्या गिवन है, एम वन गिवन है तीन सौ ग्राम, ठीक है, और क्या गिवन है, is dropped from a height one twenty metre another particle M two, दूसरा एम टू है जिसका मास कितना है दो सौ ग्राम, ठीक है। Velocity is simultaneously projected up from the ground and along the same line with the speed 80 meter per second। तो एक को तो 80 मीटर पर सेकेंड से प्रोजेक्ट किया और एक को ड्रॉप किया, तो इसको ड्रॉप किया तो इसका वेलोसिटी हो जाएगा दो सेकेंड बाद u प्लस ए टी और नीचे की तरफ हो जाएगा minus ten into two minus twenty metre per second. और अगर इसका वेलोसिटी लिखेंगे तो इसका वेलोसिटी हो जाएगा एम वन का आ, वो हो जाएगा u माइनस ए टी, तो ए टी से थ्रो किया टू इंटू टेन हो जाएगा सिक्सटी मीटर पर सेकेंड, है ना। तो दो सेकेंड बाद हमें दोनों पार्टिकल का वेलोसिटी मिल चुका है। हमें लिखना है velocity of centre of mass, तो क्या हो जाएगा M one V one plus M two V two upon M one plus M two. तो एम वन कितना है, एम वन है zero point three into minus of twenty plus M two कितना है ज़ीरो पॉइंट टू और into sixty upon zero point five, दोनों को ऐड कर दिया। अब इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो आएगा 12 मीटर पर सेकेंड वर्टिकली वर्टिकली क्या हो जाएगा, अब नेगेटिव आएगा कि पॉजिटिव होगा देखना पड़ेगा। तो ये हो गया माइनस सिक्स और ये हो गया प्लस बारह अपॉन हाफ, तो ये हो गया बारह, बारह मीटर पर सेकेंड क्या हो जाएगा वर्टिकली अप। तो क्लियर है, किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, वर्टिकली अप हो गया, ठीक है। पॉजिटिव आया मतलब वर्टिकली अप हो गया, तो ऑप्शन हो गया थ्री। अगला सवाल देखते हैं, question number sixteen. Question number sixteen, a balloon has twelve gram of air, a small hole is pierced into it, the air escapes at a uniform rate 8 centimeter per second. If balloon shrinks in 4.8 second, then average force acting on the balloon. अब फोर्स लिखेंगे, फोर्स ऑन बलून तो हो जाएगा, यहाँ पे देखिए मास चेंज हो रहा है बलून का, तो फोर्स लिखेंगे V D M upon D T, है ना। अब यहाँ पे जो वेलोसिटी दे रखा है वो, आ, दे रखा है कितना, 8 सेंटीमीटर पर सेकेंड, तो 8 into ten to the power minus two metre per second, और D M upon D T हो जाएगा बारह into ten to the power minus three upon four point eight, ठीक है। अब इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो ये आएगा two point two into ten to the power minus four, newton. क्या हो जाएगा two into ten to the power minus four newton. Clear है बच्चे, किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। चलिए, two K G of monoatomic gas is at pressure of this, density of gas is three K G, है ना। तो क्या क्या गिवन है, पहले तो प्रेशर दे रखा है nine into ten to the power four, फिर डेंसिटी दे रखा है three K G per metre cube. What is the energy of gas due to its thermal motion? Kinetic energy होता है half, half M V R M S का स्क्वायर, ठीक है। और वी आर एम एस का फॉर्मूला लिखिएगा प्रेशर के टर्म में, तो वी आर एम एस होता है रूट अंदर थ्री पी अपॉन रो। तो काइनेटिक एनर्जी लिखेंगे तो हो जाएगा half M है ना, और V square R M S लिखेंगे तो हो जाएगा थ्री पी अपॉन रो। अब यहाँ से हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, हाफ मास का value two K G, three pressure nine into ten to the power four और रो थ्री, तो थ्री से थ्री गया, टू से टू गया, कितना बच गया nine into ten to the power four. तो सही आंसर हो जाएगा nine into ten to the power four. Clear है, सेकेंड ऑप्शन क्लियर है। अगला सवाल देख लेते हैं, question number eighteen. Question number eighteen में क्या बोला जा रहा है, in the following PV diagram two adiabatic cuts two isothermal at temperature T one and T two shown in the figure, the value of V A upon V D. अब यहाँ पे और यहाँ पे देखिए ये क्या है, एडियाबैटिक प्रोसेस। तो एडियाबैटिक प्रोसेस के लिए अगर अप्लाई करोगे बी से सी के लिए, है ना, तो एडियाबैटिक प्रोसेस में क्या होता है, होता है V T gamma minus one equal to constant. क्या हो जाता है, V T gamma minus one equal to constant, है ना। तो यहाँ से आप देख सकते हो तो V is inversely proportional to क्या हो जाएगा, आ, या directly proportional to T one minus gamma, है ना। तो V A upon V B upon V C equal to लिखोगे तो ये हो जाएगा T one upon T two one minus gamma. फिर यहाँ से लिखोगे V A, V A upon V D, तो यहाँ भी सेम चीज आएगा T one upon T two one minus gamma. तो यहाँ से आप क्या देख रहे हैं कि V B by V C equal है V A upon V D के। हमसे V A upon V D बोल रहा है, क्या हो जाएगा V B upon V C, option number one. Clear है। अगला देखते हैं question number nineteen. Nineteen number, a liquid of mass M and a specific heat C is heated to a temperature T. Another liquid of mass M by 4 and a specific heat 2C is heated to temperature T. If these two liquids are mixed, the resulting temperature of the mixture. दोनों को मिक्स करेंगे तो क्या होगा बच्चे, एक हीट को लॉस करेगा और दूसरा हीट गेन करेगा। तो हीट लॉस कौन करेगा, जिसका टेम्परेचर ज़्यादा है। तो चलिए हीट लॉस लिख देते हैं, क्या हो जाएगा, मास कितना है एम, स्पेसिफिक हीट एस या सी दे रखा है तो सी ले लेते हैं, एम सी और थ्री टी मान लेते हैं इक्विलिब्रियम टेम्परेचर हो गया थीटा, तो थ्री टी माइनस थीटा। दूसरा मास कितना है M by four, specific heat कितना है टू सी, टेम्परेचर कितना है टी, तो इसका तो टेम्परेचर बढ़ गया होगा तो लिख लेते हैं थीटा माइनस टी। तो यहाँ से एम और एम कट गया, और सी से सी कट गया। अब यहाँ से आप देखेंगे तो और दो से दो चला गया तो एक six T minus two theta equal to theta minus T, और इधर आ गया तो हो गया seven T equal to three theta, और थीटा लिखेंगे तो हो जाएगा सेवन टी अपॉन थ्री। क्या हो जाएगा? Seven T upon three. Option number four आ रहा है। क्लियर है? बेसिकली आपको simply heat loss equal to heat gain करना था। अगला सवाल देखते हैं, question number twenty. Heat flowing through, through two cylinder rods of same material, the diameters of the rods are in the ratio one is to three, है ना। तो ये दे R one by R two दे रखा है one by three, their length in the ratio L one by L two दे रखा है one by six. If temperature difference between their ends is same, the ratio of rate of flow, तो D Q by D T हम लोग जानते हैं क्या होता है। D Q by D T होता है K A delta theta upon L. कहने का मतलब कि rate of heat flow D Q by D T, U बोल देता हूँ इसको, ए प्रोपोर्शनल होता है किसके, ए अपॉन एल के, और बोल सकते हैं U is proportional to R square upon L के, है ना। तो यहाँ पे अप्लाई कर लेते हैं, U one upon U two क्या हो जाएगा, R one upon R two का स्क्वायर और L two by L one inversely proportional है। तो R one by R two देखेंगे तो वन बाई थ्री है, तो वन बाई थ्री का स्क्वायर हो जाएगा और L two by L one तो पलट के लिखेंगे तो सिक्स हो जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा जी, ये हो जाएगा सिक्स अपॉन नाइन और ये आएगा टू बाई थ्री, क्या आ जाएगा टू बाई थ्री। तो ट्वेंटी का ऑप्शन हो जाएगा थर्ड टू बाई थ्री। किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं twenty one, twenty one number, consider PV diagram for fixed mass of an ideal gas as shown in figure. Choose correct pressure density diagram. ये प्रेशर हो गया, ये वॉल्यूम हो गया, और यहाँ पे आप देखेंगे तो क्या है, पीवी कांस्टेंट है। यहाँ पे फिक्स्ड मास बोल रहा है, मतलब मास भी कांस्टेंट है। और हमें ग्राफ बनाना है किसके किसके बीच में, पी और रो के बीच में। किसके बीच में, तो पी भी कांस्टेंट, पी वॉल्यूम के जगह पे लिखेंगे मास अपॉन डेंसिटी कांस्टेंट। अब चूंकि एम कांस्टेंट है तो पी अपॉन रो कांस्टेंट हो गया और P directly proportional to rho हो गया। ग्राफ हो गया स्ट्रेट लाइन, यहाँ पे सब स्ट्रेट लाइन ही है, लेकिन अब हमें देखना पड़ेगा कि जब प्रेशर घट रहा है है ना। तो प्रेशर घट रहा है तो डेंसिटी भी क्या होना चाहिए, घटना चाहिए। तो प्रेशर घट रहा है तो डेंसिटी किसमें घट रहा है जी, फर्स्ट ऑप्शन में। तो 21 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1। अगला देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 22। तो चलिए 22 देख लेते हैं। 22, 22 के अंदर क्या है, the graph of pressure versus volume monoatomic ideal gas is as shown in figure. What is the internal energy of the gas, uh, uh, of the system in state 1 and the heat given in the system during the process? So state 1 यह है और हमसे पूछ रहा है इंटरनल एनर्जी मतलब U, और U हो जाएगा N C V delta T, और N C V monoatomic gas है तो सी वी हो जाएगा three by two R delta T, तो three by two N R delta, sorry delta T, change in internal energy नहीं लिख रहे हैं हम लोग, हम लोग लिख रहे हैं इंटरनल एनर्जी, तो सिर्फ टी आएगा। तो three by two N R T और three by two N R T के जगह पे पी भी लिख सकते हैं और हो जाएगा three by two pressure four और we one, तो फोर हो गया और हो गया सिक्स। क्लियर है? तो यू तो मिल गया, पहला सिक्स हो जाएगा, तो ऐसा ही ऑप्शन मिल गया, बाकी किसी में सिक्स है ही नहीं, है ना। वैसे दूसरा पार्ट भी मैं निकाल देता हूँ। Heat given to the system during the process four to one, तो फोर से वन जाएगा तो डेल्टा क्यू हो जाएगा N C P delta T. Monoatomic gas है तो सी पी हो जाएगा five by two R delta T, तो five by two R, five by two, N R delta T, तो five by two N R delta T को हम लोग लिख सकते हैं P one V one minus P two V two. तो, अ, प्रेशर तो कांस्टेंट है फोर, तो V one minus V two, तो वन माइनस फाइव, तो कितना हो गया, माइनस चार सोलह अस्सी माइनस फोर्टी। क्लियर है? तो सिक्स ऑप्शन हो जाएगा ट्वेंटी टू का। अगला सवाल देख लेते हैं हम लोग, आसान था बहुत। Question number twenty three, a virtual image, virtual image, uh, larger than object can be obtained by, है ना, तो किससे virtual image larger than object हो जाएगा बच्चे, कॉनकेव मिरर, सही ऑप्शन। ट्वेंटी थ्री का फोर। ट्वेंटी फोर देख लेते हैं, पहले भी ये सवाल शायद आ चुका है एक टेस्ट में। The central portion of convex lens is wrapped in a black paper as shown in the figure, तो इससे क्या होगा, है ना, तो इमेज तो पूरा बनेगा, बस ब्राइटनेस क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। The full image will be formed but it will less bright, मतलब सेकेंड ऑप्शन ट्वेंटी फोर का क्या हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन। क्लियर है, कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। आगे चलते हैं, अगला सवाल देखेंगे।
In compound microscope the intermediate image, आप जानते हैं कंपाउंड माइक्रोस्कोप में इंटरमीडिएट इमेज जो होता है वो इन्वर्टेड होता है, रियल होता है, मैग्नीफाइड होता है। तो real, inverted and magnified, option number two, option number two. Twenty six देख लेते हैं, ये सब ऑब्जेक्टिव है, अब तो पता होना चाहिए आप लोगों को। In interference of light, interference of light energy is created in the region of maximum intensity, गलत, गलत बात, एनर्जी क्रिएट थोड़ी ना होता है। एनर्जी इज डिस्ट्रॉयड, गलत बात है। Conservation of energy holds good and energy is distributed, तो ये हो जाएगा 26 का 3। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 27। 27 क्या है? A thin mica sheet of thickness six into ten to the power, ten to power minus six metre, thickness कितना दे रखा है? Six into ten to the power minus six metre. Refractive index है 1.5, ठीक है। Introduce in the plate of the light from upper slit, the wave, the wavelength of wave used, lambda दे रखा है, ठीक है। The central bright maximum will shift, तो शिफ्ट आपको पता होना चाहिए, शिफ्ट हो जाता है formula D upon D mu minus one T. और यहाँ देख लीजिए फ्रिंज के टर्म में ऑप्शन दे रखा है, तो यहाँ पे फ्रिंज लिख देंगे एन, मान लो एन फ्रिंज क्या हुआ, शिफ्ट हो गया, तो N into fringe width N lambda D upon D, तो D upon D, D upon D cut गया, तो यहाँ से अगर आप एन लिखेंगे कितना फ्रिंज शिफ्ट हुआ, तो ये हो जाएगा mu minus one T upon lambda. तो म्यू है 1.5 माइनस वन, टी है six into ten to the power minus six, lambda है six into ten to the power minus seven, ठीक है। और इस तरीके से सॉल्व करेंगे तो आएगा 5। तो एन 5 फ्रिंज शिफ्ट करेगा, किधर शिफ्ट करेगा, जिस तरफ भी आप माइका शीट को प्लेस करोगे, तो किधर प्लेस किया, अपर में, तो अपर की तरफ शिफ्ट कर जाएगा, तो 5 fringe upward, 5 fringe upward, clear है। अगला देखेंगे क्वेश्चन नंबर 28। 28 क्या बोला जा रहा है, a polarised light of intensity I naught by two, है ना, I naught by two is pass through another polariser whose path axis makes angle 37 degree with the path axis of the former. What is the intensity of the emergent polarizer? तो देखिए डायग्राम बनाने का जरूरत नहीं है, हम लोग जानते हैं I इक्वल टू क्या हो जाएगा, I naught by two cos square theta, यही होता है। तो I naught by two cos square 37 degree, तो I naught by two cos square thirty seven, thirty seven होता है फोर बाई फाइव का स्क्वायर, और ये हो जाएगा सोलह आई नॉट अपॉन फिफ्टी और eight I naught upon twenty five, ये होना चाहिए।
Eight I naught upon twenty five और ऑप्शन नंबर फोर है बच्चे, कितना है? ऑप्शन नंबर फोर। किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं। चलिए आगे देखते हैं question number twenty nine. Question number twenty nine, Q, three Q, four Q, six Q charge are placed at the four corners A, B, C and D of a square. The field at the center P of the square has the direction along. ध्यान से देखिए, यहाँ पे Q है, थ्री क्यू है, सिक्स क्यू है, फोर क्यू है। अब थ्री क्यू, सिक्स क्यू और थ्री क्यू का नेट इस डायरेक्शन में आएगा, फोर क्यू और क्यू का नेट इस डायरेक्शन में आएगा, है ना। देखो छः माइनस तीन तीन है, चार माइनस एक तीन है, तो दोनों तरफ सेम ही इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा, है ना। तो नेट इस डायरेक्शन में हो जाएगा, तो इस डायरेक्शन में हो गया, मतलब आप बोल सकते हैं डी ए और बोल सकते हैं सी बी। तो देख लीजिए ऑप्शन में क्या है, ऑप्शन में है सी बी तो है नहीं, बी सी है, डी ए है लेकिन, तो ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा ट्वेंटी नाइन का टू। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखेंगे बच्चे, बहुत आसान आसान सवाल था। थर्टी नंबर देख लीजिए, इसमें क्या बोल रहा है कि the mean free path, mean free path दे रखा है, मान लो एल कितना, eight into ten to the power minus four. Electric field हमें कैलकुलेट करना है, ठीक है, और काइनेटिक एनर्जी आ जाता है कितना, थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो काइनेटिक एनर्जी लिखोगे तो क्या लिखोगे, क्यू इंटू डेल्टा वी, और लिखोगे क्यू इंटू डेल्टा वी लिखोगे तो E into L, mean free path जितना देर टकराने से पहले। काइनेटिक एनर्जी कितना दे रखा है, काइनेटिक एनर्जी दे रखा है थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट। क्यू कितना हो जाएगा, तो इलेक्ट्रॉन है तो ई हो गया। इलेक्ट्रिक फील्ड पता करना है, एल कितना है eight into ten to the power minus eight, है ना, तो ई और ई गया। इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेट करोगे और इसको सॉल्व करोगे तो आएगा three point seven five into ten to the power seven, क्या हो जाएगा, ten to the power seven. Clear है बच्चों, ये तो सॉल्व करने वाला बात है। ये आएगा three point seven five into ten to the power seven, ठीक है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर थर्टी। अगला सवाल देखते हैं question number thirty one. When an electron proton with equal momentum enters perpendicular into uniform magnetic field. ध्यान से देखिए, आर जो होता है वो क्या होता है, M B upon Q B. R क्या हो जाता है, एम बी क्या हो गया, पी अपॉन क्यू बी। तो पी क्या बोला जा रहा है कि कांस्टेंट है, तो R is inversely proportional to Q, B भी कांस्टेंट है। अब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन लो प्रोटॉन लो, चार्ज भी सेम होगा, यानी क्यू भी सेम है। इसका मतलब क्या हो गया, R one equal to R two, तो बोथ आर इक्वली कर्व। तो थर्टी वन का क्या हो जाएगा, option number three, option number three. आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। चलिए थर्टी टू यहाँ पे देखेंगे तो आपको आर एल सर्किट दिखेगा। Find the current through the battery just after switch is closed, यानी कि टी इक्वल टू जीरो पे इसको क्लोज करोगे तो टी इक्वल टू जीरो पे हमने बोला था इंडक्टर ओपन सर्किट खुल गया, करंट नहीं जाएगा, खुल गया, करंट नहीं जाएगा। टी इक्वल टू जीरो पे इंडक्टर क्या होता है, ओपन सर्किट। तो करंट सर्किट में सिर्फ ऐसे फ्लो करेगा, तो ऐसे फ्लो करेगा तो आई सिंपली क्या हो जाएगा, eighteen upon three, six ampere. तो सही आंसर हो जाएगा थर्टी टू का option number one, six ampere. Clear है? क्लियर है बच्चों, किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखेंगे अब हम लोग आगे। चलिए, तो question number thirty three, an inductance and a resistance are connected in series with AC source in this circuit. देखिए क्या बोला जा रहा है कि एक इंडक्टर है और एक रेजिस्टेंस है और एसी सर्किट से कनेक्ट किया हुआ है, ठीक है, इन दिस सर्किट। अब आपको पता होना चाहिए कि इंडक्टर, अगर मान लो भी है, अगर ये भी है क्या, या फिर मैं इसमें आई मान लूँ, सर्किट में मान लो करंट I है, तो आई तो दोनों में सेम ही फेज में होगा। तो अगर मैं इसको आई बनाऊं तो वी आर सेम ही होता है, रेजिस्टेंस के अंदर voltage and current same phase में होता है, लेकिन इंडक्टर के अंदर जो वोल्टेज है, है ना, वो लीड करता है कितना से, 90 डिग्री से। तो इंडक्टर के अंदर वोल्टेज 90 से लीड करेगा, या फिर बोल सकते हैं, पढ़ेंगे सब ऑप्शन तभी पता चलेगा, the potential difference across the resistance leads behind the potential across inductor by an angle of pi by two, but the current in resistance lag the, गलत बात है, the current and the potential difference across the resistance lead behind the potential difference across inductor by angle pi, गलत बात है। The current and potential difference across resistance lag behind potential difference across the inductor by pi by two, सही है, है ना। करंट और वोल्टेज रेजिस्टेंस के अक्रॉस दोनों लैग करता है पोटेंशियल अक्रॉस इंडक्टर से, तो सही ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे option number three. Question number thirty three complete हुआ। आगे देखते हैं thirty four, if the number of nucleons in a nuclei increases then binding energy per nucleon, आप देखेंगे पर न्यूक्लियन ग्राफ तो कुछ इस तरीके से है, पहले इंक्रीज करता है और फिर डिक्रीज करने लगता है, तो first increases and then decreases. Binding energy versus mass number बना रहा हूँ ग्राफ, तो आप पढ़े होंगे ऐसा ग्राफ होता है। आयरन का सबसे ज़्यादा होता है फिर घटने लगता है। तो थर्टी फोर का हो गया ऑप्शन नंबर फोर। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव।
35, potential barrier develops in the PN junction, diode opposes क्या, minority charge carrier, majority charge carrier और holes in P region, electrons in the N region. तो क्या किसको अपोज करता है potential barrier? Majority charge carrier को। तो ऑप्शन नंबर 2 करेक्ट है, कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 36। Assertion, the refractive index of diamond is root six and the liquid is root three. तो डायमंड है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू डायमंड कितना हो गया रूट सिक्स और म्यू लिक्विड रूट थ्री। तो refractive index of diamond with respect to liquid है ना वन बाई रूट टू हो जाएगा। ठीक है, अब क्रिटिकल एंगल अगर निकालेंगे तो क्रिटिकल साइन सी हो जाता है sine inverse one by mu. तो सॉरी यहाँ पे गड़बड़ हो गया, रूट टू आएगा, तो ये हो जाएगा वन बाई रूट टू और सी हो जाएगा फोर्टी फाइव डिग्री। क्या हो जाएगा फोर्टी फाइव डिग्री। अब क्या बोला जा रहा है, मैं यानी कि 45 डिग्री से अगर ज्यादा पे इंसिडेंट होगा तो क्या हो जाएगा, रिफ्लेक्ट हो जाएगा, टी आई आर हो जाएगा। तो the refractive index of diamond is root six and that of liquid is root three. If light travels from diamond to liquid, मतलब डेंसर से डेंसर से रेयरर जा रहा है, it will totally reflect when angle of incidence is 60 degree. सही बात है। Mu equal to sine, mu equal to one by sine C, सही बात है। Where mu is the refractive index of diamond with respect to the liquid C. तो यहाँ पे बोथ करेक्ट है और करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है, तो both assertion and reason are correct and reason are the correct explanation. Next देखते हैं क्वेश्चन नंबर 37। 37 देखते हैं बच्चों। 37 क्या है, in the circuit in the figure the voltmeter reading is, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या हो जाएगा, 37 नंबर क्वेश्चन, 37 नंबर में क्या हो जाएगा, कहाँ गया, हाँ 37 नंबर, ठीक है। In the circuit shown in the figure the voltmeter reading is voltmeter ideal. Voltmeter ideal बोल रहा है बच्चे, आइडियल मतलब रेजिस्टेंस इनफाइनाइट हो जाएगा, करंट जीरो हो जाएगा। तो करंट जीरो हो जाएगा तो इन सब के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस जीरो है ना, तो जो इसके अक्रॉस बैटरी के अक्रॉस वही वोल्ट मीटर के अक्रॉस, तो सही ऑप्शन हो जाएगा कितना, 4, कितना हो जाएगा 4, 12 वोल्ट। तो 37 का हो गया 12 वोल्ट। आगे देखते हैं Thirty eight, a paramagnetic sample shows a net magnetization of 12 ampere per meter when placed in an external magnetic field of 0.8 Tesla at temperature 6 Kelvin. When the same sample is placed in an external magnetic field of 0.3 Tesla at temperature 18 Kelvin, the magnetization will be. तो देखिए मैग्नेटाइजेशन जो है वो प्रोपोर्शनल होता है B अपॉन टी के, मतलब मैग्नेटिक फील्ड के, अप्लाइड मैग्नेटिक फील्ड के directly proportional, inversely proportional to temperature. तो M one upon M two हो जाएगा B one upon B two into T two upon T one. तो B one upon B, B two लिखोगे तो पहले था 0.8, बाद में हो गया 0.3, और T two upon T one लिखोगे तो बाद में हो गया 18, पहले था 6, तो 3 और 3 से 3 गया तो ये आया कितना, आ, तो ये आ गया 0.8। और एम वन कितना है, एम वन दे रखा है 12 upon M two equal to zero point eight, M two equal to बारह अपॉन ज़ीरो पॉइंट एट, बारह अपॉन ज़ीरो पॉइंट एट अगर ये करोगे तो ये आ जाएगा कितना, आ, थ्री बाई टू लिख सकते हो, ये पंद्रह आ जाएगा, बारह अपॉन ज़ीरो पॉइंट एट पंद्रह। कुछ पावर ओवर का प्रॉब्लम हुआ है लगता है, हाँ हाँ, ए, ये हो जाएगा बारह अपॉन एट हो जाएगा, वन पॉइंट फाइव, ये एट हो जाएगा। क्लियर है, क्योंकि यहाँ से यहाँ गया थ्री थ्री कट गया, एट बचा, तो इसको ठीक कर लीजिए एक बार। ये हो जाएगा बच्चे एट आएगा, एट आ गया, बारह अपॉन एट आ गया, वन पॉइंट फाइव आ गया, सही ऑप्शन हो गया four number. Question number thirty eight हो गया। अगला देखते हैं question number thirty nine. The electric field of an electromagnetic wave is given by, दे रखा है इलेक्ट्रिक फील्ड का एम्पलीट्यूड दे रखा है, energy contained in cylindrical volume, तो आपको एनर्जी डेंसिटी पता होना चाहिए, एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम होता है half epsilon naught E square, है ना, और अगर एनर्जी लिखना है तो हो जाएगा half epsilon naught E square into volume, तो half eighty eight point eight five into ten to the power minus twelve का स्क्वायर वॉल्यूम लिखेंगे तो सिलेंड्रिकल रीजन है जिसका क्रॉस सेक्शनल एरिया है fifteen into ten to the power minus four और लेंथ है fourteen into ten to the power minus two. अब इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो आएगा, आएगा ऑप्शन नंबर टू, क्या आ जाएगा ऑप्शन नंबर टू। क्लियर है बच्चों, किसी तरह का कोई समस्या नहीं होना चाहिए। अगला सवाल करते हैं हम लोग।
क्वेश्चन नंबर फोर्टी, फोर्टी क्या है देखिए, फोर्टी में बोला जा रहा है कि दो आइडेंटिकल प्लेनो कॉन्वेक्स ग्लास लेंस है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दोनों का 1.5 है, each having radius of curvature 40 centimetre are placed with their, uh, their convex surface in contact at the center. The intervening space is filled with the oil. मतलब इस तरीके से रख दिया है दोनों को, प्लेनो कॉन्वेक्स है ना, और यहाँ पे लिक्विड भर दिया। तो सबसे यहाँ पे तीन लेंस है, है ना, तो पहले तो वन बाई एफ लिख लेते हैं, तो वन बाई एफ क्या हो जाता है, म्यू माइनस वन, तो one point five minus one, one by R one, one by R one लिखेंगे बच्चे तो हो जाएगा फोर्टी, और दूसरा हो जाएगा इन्फिनिटी। तो आप यहाँ से फोकल लेंथ निकालेंगे तो आएगा 80 सेंटीमीटर। पॉजिटिव में कॉन्वेक्स है तो पॉजिटिव आएगा, ऑब्वियस सी बात है। तो ये दोनों आइडेंटिकल लेंस है, तो एफ वन लिख लो, एफ टू लिख लो, एफ थ्री लिख लो, है ना। इसको वन और इसको थ्री बोल रहा हूँ, और ये जो बन रहा है उसको टू बोलूंगा। ये दोनों क्या है, 80 सेंटीमीटर, है ना। हमें क्या करना पड़ेगा, बीच वाले का लिखना पड़ेगा। तो बीच वाले का कैसे लिखेंगे, तो one by F equal to mu, mu कितना बोल रखा है 1.4, देख लो क्या है 1.4 माइनस वन, वन बाई आर वन, तो माइनस वन बाई फोर्टी और माइनस वन बाई फोर्टी, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा zero point four into minus one by twenty, है ना, क्या आ जाएगा वन बाई ट्वेंटी। अब हमें क्या लिखना है, फोकल लेंथ निकला लिखना है, तो वन बाई एफ इक्विवेलेंट हो जाता है one by F one plus one by F two plus one by F three. देखो बच्चे बाकी दो का तो पता ही है, one by eighty, one by eighty आया है, है ना, तो one by eighty plus one by eighty, अब माइनस ये कितना हो गया, तो ये हो गया माइनस वन बाई, आप देखेंगे तो आ, माइनस में इससे कट जाएगा फाइव टाइम्स, तो फिफ्टी हो जाएगा। एलसीएम ले लेते हैं, चार सौ एलसीएम आ जाएगा, है ना, ये हो जाएगा पाँच, ये भी हो जाएगा पाँच, माइनस ये हो जाएगा आठ, और ये हो जाएगा वन बाई एफ इक्विवेलेंट। और देख लो एफ इक्विवेलेंट लिखूंगा तो आ जाएगा फाइनली चार सौ अपॉन दो, कितना आएगा? 200 सेंटीमीटर। कितना आएगा? 200 सेंटीमीटर। तो सही ऑप्शन आ जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, 200 सेंटीमीटर। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 41। 41 में क्या बोला जा रहा है? In converging in concave mirror gives a 4 times as large the object placed at the distance of 30 centimetre from it for image to be real. Real image चाहिए, रियल इमेज मतलब इन्वर्टेड, मतलब जो मैग्निफिकेशन है वो नेगेटिव हो जाएगा। फोकल लेंथ शुड बी, तो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होता है मिरर के लिए F minus F, F upon F minus U. Magnification कितना हो जाएगा? 4 टाइम्स। रियल इमेज है तो मैग्निफिकेशन आएगा माइनस फोर, तो F F minus U, U हो जाएगा माइनस ऑफ थर्टी। ठीक है, अब यहाँ से सॉल्व करेंगे तो आएगा minus four you, minus four you और minus one twenty is equal to F, five F equal to one twenty, F equal to one twenty by five, twenty four centimetre. तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा 41 का फर्स्ट, 24 सेंटीमीटर। क्लियर है, किसी तरह का प्रॉब्लम नहीं। अगला सवाल देखेंगे क्वेश्चन नंबर 42। 42 में क्या बोला जा रहा है? In the Young's double slit experiment the intensity of the light at a point on the screen is two K, is two K, where, where the path difference is lambda is two K. तो जहाँ पे पाथ डिफरेंस लैम्डा का हो जाएगा वहाँ पे क्या मैक्सिमा बना होगा, तो ये मैक्सिमम इंटेंसिटी है। Lambda being the wavelength of the light use, the intensity at a point where the path difference is lambda by 6, है ना। तो देखिए आपको पता होना चाहिए इंटेंसिटी जो होता है, फॉर्मूला होता है आई का, वो हो जाता है आई नॉट, ये जो होता है मैक्सिमम इंटेंसिटी जो भी होता है इंटरफेरेंस पैटर्न में, cos square phi by two हो जाता है। तो यहाँ पे आई नॉट ही दे रखा है टू के, तो हो जाएगा two K cos square phi, phi by two, तो वन बाई टू फाइव को हम लोग लिख सकते हैं two pi by lambda into delta x, तो टू से टू कट गया, बाकी हम लोग सॉल्व कर लेंगे two K cos square pi by lambda, delta x path difference दे रखा है लैम्डा बाई सिक्स, तो पाई बाई सिक्स, तो two K cos square pi by six, तो two K cos square pi by six, pi by six होता है रूट थ्री बाई टू, तो हो जाएगा थ्री बाई फोर और हो जाएगा थ्री के अपॉन टू, क्या हो जाएगा थ्री के अपॉन टू, ऑप्शन बन जाएगा थ्री, किसी तरह का कोई समस्या नहीं।
समझ गए बच्चे, है ना? आपको बोल देता हूँ, लिख देता हूँ, डेल्टा फाई होता है two pi by lambda into delta x. Phi के जगह पे वही फॉर्मूला यूज किया गया है। क्लियर है? आगे चलते हैं, अगला सवाल देखेंगे 43। यहाँ पे आप ग्राफ देखेंगे तो ये पैराबोलिक ग्राफ है, that is v is proportional to t square, है ना। हमसे क्या पूछ रहा है, एक्सेलरेशन टाइम का ग्राफ। तो d v upon d t लिखोगे तो क्या हो जाएगा, two t. Straight line graph आएगा ना, क्या जाएगा, स्ट्रेट लाइन, और उसमें भी स्लोप कैसा है, पॉजिटिव। तो straight line graph positive slope कौन सा है, ऑप्शन नंबर 4। क्लियर है? आगे देखते हैं अगला सवाल, question number 44। A drum of diameter D and mass 2m rolls down without slipping along an inclined plane of angle 2 theta, the friction force R. देखिए क्या होता, अब इसमें बोल रहा है decreases the rotational as well as translational motion. देखो अगर ये स्मूथ होता, बिल्कुल स्मूथ होता तो ये स्लाइड करके आता, मतलब इसके पास जो भी एनर्जी होता वो किसके फॉर्म में होता, ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में। ये रोटेट क्यों कर रहा है, ये नीचे आते आते रोल क्यों करने लगा, फ्रिक्शन के वजह से। मतलब कि जो इसके पास ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी होता वो अब कहाँ कहाँ है, ट्रांसलेशनल में भी है और रोटेशनल में भी है। मतलब फ्रिक्शन क्या कर रहा है, converts translational energy into rotational energy of drum. तो 44 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4। अगला सवाल देखेंगे question number 45। A uniform rod of mass 2m, length 2L is at rest on a smooth horizontal surface. A horizontal impulse, देखिए क्या बोला जा रहा है, एक रॉड है, लेंथ कितना है इसका, लेंथ है 2L, मास कितना है 2m, है ना, और वो क्या है, रेस्ट में है, स्मूथ हॉरिजॉन्टल सरफेस पे। अब एक फोर्स इंपल्स लगा आके यहाँ पे, है ना, एंड बी, एंड ए और बी बोल सकते हैं, कितना इंपल्स लगा, जे। तो एंगुलर मोमेंटम अबाउट अगर वो लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, angular momentum L equal to हो जाएगा J into L, impulse into L, है ना, impulse into L, angular momentum L हो गया। और इसको हम लोग लिख सकते हैं आई इंटू ओमेगा, और आई लिख सकते हैं मास दे रखा है टू एम, है ना, लेंथ दे रखा है टू एल, तो M L square upon twelve into omega is equal to J into L. तो दो दूना चार दूना आठ, आठ अपॉन बारह बारह M L square into omega J और इंटू एल, एल से एल कट गया है ना, और ये टू अपॉन थ्री आया। तो यहाँ से अगर मैं ओमेगा लिखूं तो ओमेगा आ जाएगा three J, three J upon two L, three J upon two L. ये ओमेगा आ गया बच्चे। हमसे क्या पूछ रहा है, the time taken by rod to turn through 90 degree. तो थीटा टी इक्वल टू क्या हो जाएगा, theta upon omega. Theta equal to क्या होता है, ओमेगा टी। थीटा बोल रहा है पाई बाई टू और ये हो जाएगा three J upon two L. तो इसको लिखेंगे pi by two, two L upon three J, two से टू कट गया तो पाई एल, कुछ और तो छूट ही रहा है, एम छूट गया है, यहाँ पे नीचे एम भी आएगा, एम भी आएगा तो ऊपर एम हो जाएगा, तो pi M L upon three J. Option check कर लीजिए, pi M L upon three J, option number है टू, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा टू। क्लियर है, फोर्टी फाइव हो गया। आगे देखते हैं question number forty six. A thin wire of mass two M, length L by 2 is bent in the form of semicircle. The gravitational potential at the center of semicircle. ठीक है, कुछ इस तरीके का है, वायर है, मास कितना है इसका टू एम और लेंथ कितना है L by two, semi circle बना दिया। तो gravitational potential at the centre, तो सेंटर पे अगर ग्रेविटेशनल पोटेंशियल लिखना है तो सबसे पहले तो इसका रेडियस लिखते हैं। तो रेडियस क्या हो जाएगा, रेडियस हो जाएगा L by two pi R, है ना। कैसे हुआ, तो बच्चे ये वाला लेंथ कितना है, ये वाला लेंथ रहा होगा पाई आर, तो pi R equal to L by two करेंगे तो R equal to L upon two pi हो जाएगा। ओहो, आर नहीं होगा, टू पाई हो जाएगा, आर पता चल गया। अब हमसे क्या पूछ रहा है, हमसे पूछ रहा था ग्रेविटेशनल पोटेंशियल। तो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल लिखोगे तो क्या लिखोगे, माइनस जी, मास के जगह पे टू एम, आर के जगह पे एल अपॉन टू पाई, तो क्या हो जाएगा minus four G M into pi, two pi ऊपर आ गया तो two two four upon L, तो four G pi M upon L minus में कहाँ है, फोर्टी सिक्स का पहला ही ऑप्शन है। क्लियर है। आगे देखते हैं अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन।
The following figure shows venturimeter through which water is flowing. The speed of water at x is 10 centimeter per second. Find the speed of water. मान लो बच्चे P1 है, यहाँ पे प्रेशर, यहाँ पे P2, यहाँ पे V1, यहाँ पे V2। बर्नौलीज इक्वेशन बोलता है P1 plus half rho V1 square plus rho G H one भी लिखते हैं, लेकिन सेम हाइट पे है तो लिखने का जरूरत नहीं है। तो हो जाएगा P2 plus half rho V two square, है ना। अब P1 one minus P two लिखेंगे तो आ जाएगा half rho V two square minus V one square, ठीक है। अब P2 two minus P one लिखेंगे तो rho g delta H half rho V two square minus V one square. अब यहाँ से मैं रो से रो कट कर सकता हूँ, है ना। तो V two square minus V one square two g delta H के बराबर हो जाएगा। We to हमें पूछ रहा है, we one दे रखा है दस तो सौ हो जाएगा, टू जी जी हो जाएगा टेन, जी हो जाएगा सेंटीमीटर में कर लीजिए तो जी का सेंटीमीटर में थाउजेंड वैल्यू है, थाउजेंड, और एच हो जाएगा जीरो पॉइंट फोर, ठीक है। तो V square is equal to हो जाएगा नौ सौ, V equal to root under नौ सौ thirty centimetre per second. Clear है। तो फोर्टी सेवन का ऑप्शन नंबर टू हो गया, थर्टी सेंटीमीटर पर सेकेंड। किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं। अगला सवाल देखते हैं बच्चे, चलिए। फोर्टी एट बोल रहा है कि at two litre flask contains some mercury, it is found at different temperature, the volume of air inside the flask remains the same. What is the volume of mercury uh, flask? Take the coefficient of volume expansion of glass and mercury and volume expansion इतना। क्लियर है। इसमें बच्चे क्या होगा, वॉल्यूम वही रह जाता है, मतलब एपरेंट एक्सपेंशन जीरो हो गया, तो एपरेंट एक्सपेंशन जीरो हो गया मतलब दोनों का भी ग्लास, ठीक है, alpha gamma glass delta theta equal to क्या हो जाएगा, V mercury gamma mercury delta theta. तो ये दोनों इक्वल होना चाहिए, यानी कि V glass upon V mercury उल्टा हो जाएगा gamma mercury upon gamma glass, ठीक है। एपरेंट एक्सपेंशन सेम, जितना एक्सपेंड करेगा उतना ही करेगा, ठीक है। तो भी ग्लास हमसे हमें क्या दे रखा है, पूछ रहा है what is the volume of mercury in the flask, है ना, और फ्लास्क का वॉल्यूम कितना है टू लीटर, तो भी फ्लास्क दे रखा है टू, मरकरी का वॉल्यूम पूछ रहा है। अब मरकरी का गामा ऊपर आना चाहिए तो one point six ten to the power minus four, Eight into ten to the power minus six. तो V H equal to, V H equal to, V H equal to क्या हो जाएगा बच्चे, सोलह into ten to the power minus six upon one point six into ten to the power minus four. Solve कीजिएगा, आएगा हंड्रेड सी सी। क्या आ जाएगा, hundred C C, option number one. Clear है, किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं, बिल्कुल आसान है, सॉल्व कर सकते हैं आप आसानी से। आगे देखते हैं question number forty nine. Find the approximate number of molecule in vessel of volume 12 litre at 27 degree Celsius. Volume कितना है, 12 लीटर, टेम्परेचर कितना है, 300 केल्विन, ठीक है, और प्रेशर कितना है, 1.6 point six into ten to the power five pascal, है ना। तो सबसे पहले तो नंबर ऑफ मोल्स लिख लेते हैं, तो क्या हो जाएगा, P V upon R T. तो pressure one P V equal to R T, ठीक है, अभी और आगे कर लेते हैं। हमसे पूछ रहा है क्या, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स क्या हो जाएगा, number of moles that is P V upon R T और इंटू एन ए, है ना। तो पी प्रेशर तुम्हारे सामने है 1.6 point six into ten to the power five, volume 12 into ten to the power minus three, टेम्परे आर का वैल्यू नहीं दे रखा है, ट्वेंटी फाइव बाई थ्री ले लो, टी का वैल्यू 300 केल्विन ले लो और एन ए का value six point zero two three ten to the power twenty three ले लो। बाकी तो सॉल्व करने का बात रहा, सॉल्व करेंगे तो आएगा four point six four into ten to the power twenty three. Clear है बच्चों, हमने क्या किया, नंबर ऑफ मोल्स निकाला, एवोगाड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर दिया तो हमें नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स मिल गया। हाँ, अब हमारे सामने है लास्ट सवाल, तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। Question number 50, choose the incorrect statement. इसमें से कौन सा इनकरेक्ट स्टेटमेंट है? Black surface are better absorber than white one, सही बात है वैसे तो। Blocks, sorry, black surface are better radiator than, ये भी सही है, जो अच्छा एब्जॉर्बर होता है वो उतना ही अच्छा रेडिएटर होता है। Rough surface are better radiator than a smooth surface, सही बात है, क्योंकि रफ सरफेस ज्यादा एब्जॉर्ब करेगा तो ज्यादा रेडिएट करेगा। Highly polished mirror like surface are very good radiator, ये गलत है, ये एब्जॉर्ब ही नहीं कर रहा है तो रेडिएट, जो ज्यादा रिफ्लेक्टर होता है, रिफ्लेक्टिंग रिफ्लेक्टर होता है वो अच्छा रेडिएटर नहीं होता है, तो इनकरेक्ट ऑप्शन हो जाएगा 50 का ऑप्शन नंबर 4। क्लियर है? तो इस तरीके से हमने 1 टू 50 तक सॉल्व कर लिया। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।